Hello friend, welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी, क्या हाल चाल है? I hope आप सभी अच्छे होंगे, शानदार होंगे, जानदार होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि Desktop के Background को कैसे सजाएं ताकि देखने में आपका कंप्यूटर बढ़िया सा लगे। जब आप कंप्यूटर ऑन करते हैं और जो सामने दिखाई देता है इसको हम Desktop बोलते हैं, और नीचे देखिए ये जो एक पट्टी सी दिखाई देती है इसे हम टास्क बार बोलते हैं। इतना ज़रूर जान लीजिए। फिर इसके बाद अब आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले Desktop का Background लगाना है, बढ़िया सा Background लगाना है जिससे कि आपका कंप्यूटर बढ़िया सा दिखे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर विंडो बटन पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको कंट्रोल पैनल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंट्रोल पैनल पर जाते हैं, यहाँ पर आपको देखिए अपीयरेंस ऑप्शन मिलता है। अपीयरेंस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं उसके नीचे देखिए कुछ लिखा हुआ है, जैसे change desktop background, adjust screen resolution, एक अच्छा रिजोल्यूशन देने के लिए और Desktop का Background चेंज करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। और बाकी और कुछ भी है, जैसे प्रोग्राम इंस्टॉल करना, इंस्टॉल प्रोग्राम को देखना, हार्डवेयर एंड साउंड और क्लॉक, लैंग्वेज, रीजन, ये सारी चीज़ें। जैसे कि आपके कंप्यूटर में ये जो लिखा हुआ है ये किस लैंग्वेज में होना चाहिए, इसका क्या बोलते हैं क्लॉक कहाँ पे लगना चाहिए, कैसे होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके लिए अब आपको अपीयरेंस पे चेंज Desktop Background पर क्लिक करना है। जैसे ही आप चेंज Desktop Background पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको देखिए Desktop Background का विंडो ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए पिक्चर लोकेशन वगैरह दिया हुआ है, जैसे कि विंडोज Desktop Background, आप कौन सा Background लगाना चाहते हैं। यहाँ पे कई तरह के Background दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे जैसे पिक्चर लाइब्रेरी में जाएंगे, टॉप रेटेड फोटोज़ में जाएंगे और यहाँ पे सॉलिड कलर, जैसे कोई सॉलिड कलर आप यहाँ से लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आप कोई सा भी कलर लगा सकते हैं। और इसके बाद देखिए माई पिक्चर पर जाएंगे तो जो आपके पिक्चर्स सेव रहते हैं ऑलरेडी, जो कंप्यूटर में आप पिक्चर्स अपनी ओर से रखते हैं वो सारे पिक्चर्स आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। देखिए इसमें बहुत सारे पिक्चर्स हैं जो ऑलरेडी मैंने रखा हुआ है, तो यहाँ से ये पिक्चर्स आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए टॉप रेटेड जो फोटोज़ होते हैं जो आपके कंप्यूटर में ऑलरेडी होता है, और इससे आप पिक्चर लाइब्रेरी पर जाएंगे तो यहाँ से बहुत सारा पिक्चर्स आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से विंडोज़ पिक्चर Background पर जाएंगे तो ये मिल जाएगा। अब यहाँ से हम कोई बढ़िया सा जो भी पिक्चर हमको अच्छा लगे उसको हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से पिक्चर पोजीशन को हम सेट कर लेंगे, जैसे कि हमको फिट रखना है, फिल रखना है, स्ट्रेच रखना है या सेंटर में रखना है। तो यहाँ पे हम फिल ऑप्शन को लेते हैं और यहाँ से इसको हम शेप चेंज कर देते हैं।
जैसे ही शेप चेंज करेंगे, यहाँ से क्या होगा कि हमारा जो Desktop का Background है वो चेंज हो जाएगा। यहाँ से आप देखिए ये Background चेंज हो गया। अब दूसरी बात रिजोल्यूशन की आती है, तो यहाँ पर हम रिजोल्यूशन के लिए तेरह सौ छाछठ और सात सौ अड़सठ है, ये मेरे लैपटॉप का साइज़ है, तो यही साइज़ रहने देते हैं। अगर आप में आपके कंप्यूटर के अकॉर्डिंग आपके Background का साइज़ रखना है तो यहाँ पे Desktop जो Background है ये सेव हो गया है। अब यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि ये जो फोल्डर्स वगैरह बने हुए हैं, जो इसमें ऐप वगैरह है, अब इसके अपीयरेंस को हमको चेंज करना है। तो यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए व्यू ऑप्शन है, व्यू पर जाएंगे तो हमको ये जो <clears throat> icon है, आइकॉन को कैसे रखना है, लार्ज में रखना है, मीडियम में रखना है, स्मॉल में रखना है, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लार्ज आइकॉन रखते हैं तो ये आइकॉन जो है ये बड़ा हो जाता है। अगर हम यहाँ से छोट मीडियम आइकॉन रखेंगे तो ये मीडियम में हो जाएगा, और यहाँ से अगर हमको स्मॉल आइकॉन रखना है तो ये स्मॉल हो जाएगा। तो हम मीडियम में रखते हैं तो मीडियम ज़्यादा बढ़िया लगता है मुझको, इसलिए मैं मीडियम में ही रखता हूँ। फिर उसके बाद अब देखिए, अब यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा, ये जो आइकॉन फोल्डर्स वगैरह फाइल वगैरह ये इधर से उधर हो गया। कभी-कभी किसी किसी कंप्यूटर में पूरे में भरा सा रहता है, अच्छा नहीं लगता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सॉर्ट बाई पर जाएंगे। सॉर्ट बाई पे जाएंगे तो यहाँ पे जैसे नेम, साइज, आइटम टाइप और डेट मॉडिफाइड दिया रहता है। नेम से जैसे कि कोई नेम ए से शुरू होता है जेड तक जाता है, तो पहले ए वाला, फिर बी वाला, फिर सी वाला, तो नेम पर करेंगे तो ऐसे आ जाएगा। अगर साइज़ के अकॉर्डिंग करते हैं, जैसे किसी कोई फोल्डर एक एम बी का होता है, फिर उसके बाद दो एम बी, तीन एम बी, तो साइज़ के अकॉर्डिंग ये सेटअप हो, होगा। और आइटम टाइप, जैसे आइटम टाइप पहले कंप्यूटर, फिर साइकिल बिन या क्या <clears throat> user पहले होता है, फिर कंप्यूटर होता है, तो इसके अकॉर्डिंग ये सेट होगा। और डेट मॉडिफाइड यानी जैसे कि पहले आप दो तारीख को जो फोल्डर बनाए, पहले दो तारीख, फिर तीन तारीख वाला, फिर चार तारीख वाला, फिर पाँच तारीख वाला, इस तरीके से सेव होगा। तो यहाँ पर जो हम करते हैं वो आइटम टाइप करते हैं, तो ये ज़्यादा बढ़िया रहता है। जब आप आइटम टाइप करते हैं तो सबसे पहले कंप्यूटर, फिर रिसाइकल बिन, फिर फोल्डर्स, फिर उसके बाद आपकी ये जो फाइलें होती हैं ये आएंगी। तो इस तरीके से हम विंडोज़ के और Desktop के Background को बढ़िया से सजा लेते हैं। अब इस तरीके से ये फाइल एक सिस्टमेटिक ढंग से रहेगा और देखने में भी अच्छा रहेगा। यहाँ पे एक चीज़ और देखना, यहाँ पे ये जो टास्क बार है ये अभी हाइड हो हाइड हो जा रहा है, इसको यहाँ से हाइड करा देते हैं तो ये फुल Desktop दिखाई देने लगता है। और यहाँ पे अगर इसको रोकना है तो यहाँ से हम जाएंगे इसके प्रॉपर्टी में जाएंगे। प्रॉपर्टी में जैसे ही जाएंगे यहाँ पे auto hide the task bar लिखा हुआ है, इसको हटा देंगे तो ये और अप्लाई करके देखेंगे तो ये आ जाएगा। अगर यहाँ से इसको आप ऑटो हाइड करा देते हैं तो ये अपने आप चला जाता है। ये देखिए यहाँ से चला जाता है। तो इस तरीके से हम इसके टास्क बार का सेटअप करते हैं और यहाँ से ओके कर देते हैं। अब इसके बाद दो तीन बार रिफ्रेश करते हैं तो ये हमारा फोल्डर सही से आइकॉन सेटअप हो जाता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। सो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन का बटन दबू ज़रूर दबा के रखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।